नमस्कार, मैं एडवोकेट नरेश कुदाल आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल Vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, पैतृक संपत्ति पर बेटे का अधिकार क्या है, पैतृक संपत्ति पर बेटी का अधिकार क्या है और कब पिता पैतृक संपत्ति को अकेले बेच सकता है, इन टॉपिक्स पर हमारे वीडियोस को काफ़ी लाइक किया गया। लेकिन काफ़ी सारे लोगों के जो सवाल आए उनसे एक बात सामने आई कि काफ़ी लोगों को इस बारे में कन्फ्यूजन है कि पैतृक संपत्ति यानी कि ancestral property क्या है। ऐसे बहुत से सवाल मिलने पर हमें लगा कि इस बारे में भी अलग से वीडियो बनाकर जानकारी दी जानी चाहिए, इसलिए आज के वीडियो में हम ancestral property के कॉन्सेप्ट को इजी लैंग्वेज में समझने की कोशिश करेंगे। टॉपिक को शुरू करें इसके पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप लीगल टॉपिक्स में इंटरेस्टेड हैं लेकिन आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन भी प्रेस कर दीजिए ताकि नए आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। दोस्तों, टाइटल के आधार पर हम जनरली property के दो टाइप्स के बारे में सुनते हैं। पहली सेल्फ एक्वायर्ड यानी स्वयं अर्जित और दूसरी पैतृक यानी कि ancestral. हालांकि इसके अलावा Hindu law में co-parsnery का भी एक कॉन्सेप्ट है, लेकिन इसको लोग ancestral property के रूप में ही समझते हैं। इनमें से सेल्फ एक्वायर्ड वो property है जो या तो किसी व्यक्ति ने अपने साधनों से खरीदी हो या उसे गिफ्ट या विल के जरिए मिली हो। तो जो भी property किसी व्यक्ति की सेल्फ एक्वायर्ड है उसके बारे में उसको डिसीजन लेने या डिस्पोज ऑफ करने का पूरा पूरा राइट होता है। कोई भी व्यक्ति अपने जीवन काल में अपनी सेल्फ एक्वायर्ड property को किसी भी पार्टी को बेच सकता है, गिफ्ट कर सकता है, उस पर कोई भी भार क्रिएट कर सकता है या उसके बारे में किसी के भी फेवर में विल कर सकता है। जो लोग ये सवाल पूछते हैं कि हमारे पिताजी की property थी, वो उन्होंने सिर्फ एक बेटे के नाम कर दी, बाकी बेटे बेटी को नहीं दी, तो ध्यान रहे कि सेल्फ एक्वायर्ड property के बारे में ऐसा करने का उस व्यक्ति का पूरा पूरा अधिकार है जो उस property का मालिक है। अब बात करते हैं विरासतन प्राप्त होने वाली property की, जो हमारे पूर्वजों की खरीदी हुई है और हमें विरासत में मिलती है। अगर किसी व्यक्ति की डेथ होती है तो दो कंडीशन हो सकती है कि या तो उसने मरने के पहले अपनी प्रॉपर्टीज़ के लिए कोई विल की हो या वो विल किए बिना ही मर गया हो। अगर मरने वाले व्यक्ति ने अपनी सेल्फ एक्वायर्ड property के बारे में कोई भी वसीयत नहीं की है तो उसके आगे की पीढ़ियों के लिए वो property ancestral property की कैटेगरी में आएगी। पैतृक संपत्ति यानी ancestral property वो है जो किसी व्यक्ति को अपने तीन पीढ़ियों के पुरुष पूर्वज यानी पिता, दादा और परदादा से उत्तराधिकार में मिलती है। इसको पुश्तैनी संपत्ति भी कहते हैं और पुश्तैनी संपत्ति में अधिकार प्राप्त करने वाले व्यक्तियों को जन्म से ही सहदायिक अधिकार प्राप्त होता है। मान लीजिए किसी व्यक्ति रामलाल की डेथ बिना वसीयत किए हो जाती है, जिसके दो बेटे महेश, रमेश और एक पत्नी सीता देवी हैं।
दोनों बेटे शादीशुदा हैं और उनके भी दो दो बेटे यानी कि मरने वाले व्यक्ति के चार पोते भी हैं। तो उस व्यक्ति की डेथ होते ही उसकी property में उसकी पत्नी और दोनों बेटों को बराबर बराबर का अधिकार मिलेगा और साथ ही उसके बेटों ने जो हिस्सा प्राप्त किया है, मरने वाले के पोते भी अपने पिता के हिस्से से आनुपातिक रूप में हिस्सा प्राप्त करने के अधिकारी हो जाएंगे। इसको हम आगे की स्लाइड में ग्राफ से समझने की कोशिश करते हैं। इसमें सबसे ऊपर की पीढ़ी में रामलाल है जिसकी डेथ हुई है और उसने मरने के पहले अपनी self-acquired property के बारे में कोई भी विल नहीं की। तो जैसे ही रामलाल की डेथ होती है, उसकी पत्नी सीता देवी और उसके बेटों महेश और रमेश को property में समान हिस्सा मिलेगा। अब इस एग्जाम्पल में रामलाल के दोनों बेटे शादीशुदा हैं, जिनमें से महेश के दो बेटे अजय विजय हैं और रमेश के दो बेटे यश और जय हैं। तो रामलाल की पहली पीढ़ी का होने के कारण उसकी पत्नी सीता देवी, बेटों महेश और रमेश तीनों को एक बटा तीन, एक बटा तीन हिस्सा रामलाल की डेथ होते ही मिलेगा। लेकिन रमेश और महेश को जो हिस्सा मिला है उसी में उनके बच्चे भी अधिकारी हो जाएंगे। यहाँ पर महेश को जो एक बटा तीन हिस्सा मिला वो उसको और उसके दोनों बेटों को मिलाकर मिलेगा। तो महेश और उसके बेटे अजय विजय तीनों महेश के एक बटा तीन वाले हिस्से में से बराबर के हकदार होंगे। इसी टाइप से रमेश और उसके बेटे भी रमेश वाले एक बटा तीन हिस्से में बराबर के हकदार होंगे। लेकिन जो हिस्सा सीता देवी को मिला है वो उस पूरे एक बटा तीन हिस्से की अकेली मालिक होगी। यहाँ पर मैंने रामलाल के दोनों बेटे महेश और रमेश की पत्नियों के बारे में इसलिए बात नहीं की क्योंकि किसी व्यक्ति के खुद के जीवित रहते उसकी पत्नी को पैतृक संपत्ति में हिस्सा नहीं मिलता है, बल्कि उसकी डेथ के बाद ही पत्नी को अधिकार प्राप्त होता है। अब इस एग्जाम्पल में महेश और रमेश के दोनों बेटों की बजाय अगर बेटियां होती या एक बेटा एक बेटी होती तो भी हिस्से वैसे ही निर्धारित होते, क्योंकि अब पैतृक संपत्ति में बेटियों को भी बराबर का अधिकार दिया गया है। इसके बाद सहदायिक का जो कॉन्सेप्ट है वो साथ में रहने वाले परिवार के लिए होता था और ये अंतर इसलिए भी था क्योंकि बेटियों को पहले सहदायिक नहीं माना जाता था। कोई संपत्ति सहदायिक तब हो जाती थी जब वो चार पुरुष पीढ़ियों से चली आ रही हो। सहदायिक में परिवार के केवल पुरुष सदस्य ही हिस्सेदार होते थे, लेकिन अब इस अंतर को खत्म कर दिया गया तो संभव है कि आने वाले टाइम में co-parsnery का कॉन्सेप्ट भी खत्म हो जाए। हमने पहले जो एग्जाम्पल लिया था उसमें काफ़ी लोगों के मन में ये सवाल भी हो सकता है कि रामलाल से प्राथमिक तौर पर महेश और रमेश ने जो property में हिस्सा प्राप्त किया था, क्या वो दोनों उसे अपने बेटों की अनुमति के बिना बेच सकते हैं या नहीं?
अगर रामलाल के पोते माइनर होते तो क्या होगा, और अगर वो मेजर हैं तो क्या property बेचने के लिए उनकी परमिशन की ज़रूरत होगी? दोस्तों, ऐसी परिस्थिति के लिए हमारे चैनल पर पहले से ही वीडियो बनाकर पोस्ट किया हुआ है, जिसका लिंक आप ऊपर देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया जा रहा है। हालांकि पैतृक संपत्ति के कॉन्सेप्ट पर बहुत सारे सवाल हो सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में मैंने बेसिक बताने की कोशिश की है और उम्मीद करता हूं आपको समझ भी आ गया होगा। दोस्तों, आपके और भी कोई सवाल हो या फिर आप अपने किसी मैटर पर मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों पर Whatsapp या फिर फ़ोन करके मुझसे बात करने के लिए कॉल बुक भी करवा सकते हैं। ऐसी ही लीगल जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।